देखिए, लीवर हमारे शरीर का सबसे बड़ा अंग होता है। ये हमारे खाने के पाचन में हेल्प करता है, एनर्जी को स्टोर करता है और जो विषैले पदार्थ बनते हैं उन्हें हमारे शरीर से बाहर निकालने में हेल्प करता है। लेकिन जब भी इसमें वसा या फिर फैट इकट्ठा हो जाता है या फिर जमा हो जाता है तो उसे हम फैटी लिवर डिसीज़ कहते हैं। ये हमें दो तरह से हो सकती है, एक होती है non alcoholic fatty liver disease और एक होती है अल्कोहलिक फैटी लिवर डिसीज़। तो आज की वीडियो में हम इन दोनों के बारे में बात करने वाले हैं। देखिए, अक्सर आपने सुना होगा कि हमारा लीवर ख़राब हो जाता है या फिर लीवर फेल हो जाता है, लेकिन हमारा लीवर अचानक से फेल नहीं होता है। इसमें पहले कई सारे चेंजेस होते हैं, जैसे कि पहले होता है फैटी लीवर, उसके बाद होता है लीवर फाइब्रोसिस और उसके बाद होता है लीवर सिरोसिस। तो यहाँ आते आते हमारा लीवर ख़राब हो जाता है और यह वह कंडीशन होती है जब हमें अपना लीवर ट्रांसप्लांट कराना पड़ता है, यानी कि हमारा लीवर पूरी तरह से ख़राब हो चुका होता है। लेकिन यदि हम इसके बारे में पहले से ही जान जाएंगे तो हम अपने लीवर को ख़राब होने से बचा सकते हैं और हम इसे वापस से ठीक कर सकते हैं। तो पहले हम बात करते हैं non alcoholic fatty liver disease के बारे में, यानी कि ऐसी फैटी लिवर डिसीज़ जो कि बिना शराब के होती है, यानी कि ऐसे लोग जो कि शराब नहीं पीते उन्हें भी फैटी लिवर डिसीज़ हो जाती है। तो ऐसा क्यों होता है? आप जानते हैं जो भी हम खाना खाते हैं, हमारे खाने में तीन चीज़ें होती हैं, एक होता है प्रोटीन, एक होता है कार्बोहाइड्रेट और एक होता है फैट या फिर वसा। ये जो फैट होता है ये हमारी बॉडी में जगह जगह जमा हो जाता है। जब भी हम ज़्यादा फैट खाने लगते हैं या फिर जब हमारी बॉडी में फ़ैट का सही से एब्जॉर्प्शन नहीं हो पाता है तो ये हमारी बॉडी में जगह जगह जमा हो जाता है, उसके साथ में हमारे लीवर में भी जमा हो जाता है और धीरे धीरे हमारे लीवर में ये बढ़ता जाता है। लगातार लीवर में फैट जमा हो जाने से हमारा लीवर का साइज़ बढ़ता जाता है और हमें फैटी लिवर डिसीज़ हो जाती है। देखिए, फैटी लिवर डिसीज़ होने के मुख्य तीन कारण होते हैं। पहला कारण है ओबेसिटी यानी कि मोटापा। जो लोग मोटे रहते हैं या फिर जिनका कोलेस्ट्रॉल काफ़ी बढ़ा हुआ रहता है उन्हें फैटी लिवर डिसीज़ होने के बहुत ज़्यादा चांसेस रहते हैं। दूसरा है टाइप टू डायबिटीज़। जिन लोगों को शुगर की प्रॉब्लम रहती है उन्हें भी फैटी लिवर डिसीज़ हो सकती है। और इसका तीसरा कारण है ट्राइग्लिसराइड का बढ़ जाना। देखिए, हमारे ब्लड में ट्राइग्लिसराइड पाए जाते हैं जो कि एक तरह के फैट मॉलिक्यूल्स होते हैं। जब भी हमारे ब्लड में ये बढ़ जाते हैं तब भी हमें non alcoholic fatty liver disease हो सकती है। अब हम बात करते हैं अल्कोहलिक फैटी लिवर डिसीज़ के बारे में, यानी कि ऐसी फैटी लिवर डिसीज़ जो कि शराब पीने से होती है या फिर ऐसे लोग जो कि ज़्यादा शराब पीते हैं उन्हें फैटी लिवर डिसीज़ हो जाती है। देखिए, जो शराब होती है या फिर अल्कोहल होता है उसका ब्रेकडाउन हमारे लीवर में होता है, यानी कि लीवर इसे छोटे छोटे मॉलिक्यूल्स में तोड़ देता है। लेकिन उस प्रोसेस के दौरान कई सारे विषैले पदार्थ निकलते हैं जो कि धीरे धीरे हमारे लीवर में जमा होते जाते हैं, जिससे वहाँ पर इन्फ्लामेशन हो जाता है और लास्ट में वहाँ पर फैटी लिवर डिसीज़ हो जाती है। जो लोग ज़्यादा शराब पीते हैं उनमें ये प्रोसेस ज़्यादा जल्दी हो जाता है। अब हम बात करते हैं इसके ट्रीटमेंट के बारे में, यानी कि कैसे आप इसे ठीक कर सकते हैं। तो पहले हम बात करते हैं यहाँ पर अल्कोहलिक फैटी लिवर डिसीज़ के बारे में। जैसे कि आप जानते हैं कि ये अल्कोहल या फिर शराब पीने से होता है, तो आपको शराब को छोड़ना होगा और अपनी डाइट में कुछ चेंजेस करने होंगे और इसके लिए कुछ मेडिसिन आती है जिससे ये काफ़ी जल्दी ठीक हो जाता है। अब हम बात करते हैं non alcoholic fatty liver disease के ट्रीटमेंट के बारे में। देखिए, यदि आप इसका इलाज नहीं कराते हैं तो ये बढ़ता जाता है और लास्ट में पहुँचते पहुँचते ये लीवर सिरोसिस में कन्वर्ट हो जाता है, जो कि काफ़ी डेंजरस कंडीशन होती है। तो इस प्रोसेस को हम इस डायग्राम से समझ लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पर हमारा हेल्दी लीवर दिखाया गया है। यदि हमें डायबिटीज़, ओबेसिटी या फिर कोलेस्ट्रॉल बढ़ जाने से एन हो जाता है, यानी कि non alcoholic fatty liver disease हो जाता है, तो हमारे लीवर में फैट जमा हो जाता है। और यदि ये ठीक नहीं होता है या फिर बढ़ता जाता है तो आगे चलकर हमें एन ए एस एच हो जाता है। तो ये होता है नॉन अल्कोहलिक स्टीटोहेपेटाइटिस। तो ये हेपेटाइटिस की शुरुआत होती है और ये आगे बढ़ती जाती है। इसमें फाइब्रोसिस भी हो सकता है और इसमें सिरोसिस भी हो सकता है और लास्ट में जाकर इसमें कैंसर भी हो सकता है। देखिए, यहाँ पर आपको जानने वाली बात यह है कि जो आपका फैटी लीवर होता है और ये एन एस एच की स्टार्टिंग स्टेज होती है तो आप इसे ठीक कर सकते हैं, ये रिवर्सिबल होता है। इसमें आपको diet, exercise, weight loss and bariatric surgery से आप इसे ठीक कर सकते हैं। लेकिन जो इसकी आगे की स्टेज होती है तो ये इरिवर्सिबल होती है, यानी कि ठीक नहीं होती है। तो इस कंडीशन में आपको ट्रांसप्लांट ही कराना पड़ता है। अब हम बात कर लेते हैं फैटी लिवर डिसीज़ के क्या-क्या सिम्टम्स होते हैं, यानी कि जिन्हें फैटी लिवर डिसीज़ होती है तो उन्हें क्या-क्या प्रॉब्लम हो सकती है। तो उनके पेट में दर्द रह सकता है, उनका वजन कम हो सकता है, उन्हें नोजिया यानी कि उल्टी आना और लॉस ऑफ एपेटाइट यानी कि भूख कम हो जाना। इसके अलावा जो उनका यूरिन होता है उसका रंग डार्क हो सकता है, साथ ही साथ उन्हें पेल स्टूल आ सकते हैं और उन्हें जॉन्डिस भी हो सकता है। तो ये सभी सिम्टम्स होते हैं जिससे आप जान सकते हैं कि किसी को फैटी लिवर डिसीज़ हुई है। और इसकी जांच के लिए आप अल्ट्रासाउंड करा सकते हैं, जिसमें आपको पता चल जाता है कि आपको फैटी लिवर है या फिर नहीं। जब आप इसका अल्ट्रासाउंड कराते हैं तो आपको इसमें कुछ इस तरह की रिपोर्ट देखने को मिलती है। देखिए यहाँ पर रिपोर्ट में आप देख सकते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है ग्रेड सेकंड फैटी लीवर। तो इसमें कुछ ग्रेड होती हैं, grade one, grade two, grade three. तो उसके बारे में भी हम अगली वीडियो में बात करेंगे। लास्ट में हम कुछ ऐसे टिप्स के बारे में बात कर लेते हैं जो कि आपको फैटी लिवर को ठीक करने के लिए फॉलो करने चाहिए। नंबर वन, वेट लॉस। यदि आपका वेट बढ़ा हुआ है या फिर आपका कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ है तो आपको अपना वेट कम करना चाहिए। अवॉइड अल्कोहल कंजम्पशन। यदि आप अल्कोहल पीते हैं तो आपको अल्कोहल नहीं लेना चाहिए। आपको रेगुलर एक्सरसाइज करनी चाहिए। आपको अपना कोलेस्ट्रॉल का लेवल कम करना चाहिए और अपनी आपको डायबिटीज़ को मैनेज करना चाहिए। यदि आप ये सभी कर लेते हैं तो आपका फैटी लिवर डिसीज़ आगे नहीं बढ़ेगी और जो हो चुकी है वो भी धीरे धीरे कम हो जाएगी। और लिवर डिसीज़ की क्या-क्या ग्रेडिंग होती है और कैसे आप इसे डाइट से ठीक कर सकते हैं, उस पर हम जल्द ही वीडियो अपलोड करेंगे। Thank you very much.